हलो प्यारी बच्चो मैं स्मिसर्फ रॉम देवेक्स अकेडमी आज क्लास 9 का चैप्टर 1 करा रहा हूं और यह चैप्टर 1 का इंट्रोडक्शन पार्ट है तो लेट्स सी देखे बच्चो आपका चैप्टर 1 नमर सिस्टम तो नमर सिस्टम के बारे में बताते हम देखे सबसे परे पकेडेस्टम रियल नमर्स होते क्या है तो रियल नमर्स क्या है यह दो तरह के होते हैं रियशनल नमर्स होते हैं जिनहें हम root 3 root 5 dash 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 other ऐसे भी आगे and pi देखिए यहाँ पे आपका root 4 root 9 root 16 यह जितने भी नमबर्स है ना जो के root से भार आ सकते हैं यह आपके प्यापन क्यों के भूम में सुन नहीं किया जा सकते हैं ठीक है बच्चों तो देखिए rational numbers आगे फर्दर two category में divide होते हैं integers and fraction और decimals ठीक है बच्चों तो देखिए integers वे नमबर होते हैं जो minus infinity से लेके और plus infinity तर जाते हैं कि minus infinity से minus three minus two minus one zero one two three और infinity तर आगे बढ़ते जाते हैं fraction fraction क्या होते हैं fraction वे नमर्स होते हैं जिन्हें one of p upon q की फॉर्म में यानि कि यह प्यूपन q वाली होते हैं यानि कि यह बटे हुए होते हैं numerator upon denominator में ठीक नहीं यह numerator and denominator होते हैं decimal देखिए fraction and decimal इनके वेल्यू यह की जैसे आप निकाल सकते हैं बट decimal भी आगे two types से होते हैं terminating decimal and non-terminating decimal ठीक बच्चों देखिए terminating decimal terminating decimal क्यों से होते हैं terminating decimal होते हैं one point five यानि कि जहां पे point के बाद digit रुक जाता है ठीक नहीं point के बाद digit रुक जाता है one point five two point two five eight point three two five सारे जितने भी नंबर हैं यह सभी terminating decimal होते हैं non-terminating decimal देखिए non-terminating decimal भी further two category में divide होते हैं first repeating जिनको के आप recurring में कह सकते हैं second आपका होता है non-repeating यानिकि non-recuring ठीक नहीं तो इनको बोलते हैं non-terminating repeating एंड यह होते हैं आपके non-terminating non-repeating देखिए भी तो जो repeating बाले होते हैं इनमें क्या होता है कि point के बाद digit बार-बार repeat होता है digit का एक block बार-बार repeat होता है ठीक नहीं इदर में देखिए 1.333 या 5.777 या फिर आपके इन आप यह जो repeating वाले नमबस दे रहें आपको इनको आप बार की फोम में भी लेख सकते हो 1.3 पर बार इसको बोलते हैं यह बाला जो आपका डेस है इसे बोलते हैं बार ठीक है बच्चो इसे जो यह आप लगा तो इसे जो आपका ब्लोक बार-बार repeat हो रहा है ना जो ब् है ठीक है नहीं इदर में देखिए 7 रिपीट हो रहा है 7 5.7 पर बार या फिर 7 3 इदर में 7 3 7 3 बार-बार रिपीट हो रहा है तो 8.73 पर बार लगा दिया ठीक है देखिए non repeating non recurring यह विवाली non terminating decimal होते हैं जो कि terminate नहीं होते आगे बढ़ते ही जाते हैं और repeat भी नहीं होते ठीक है बच्चो तो इसको note down कर दो आप और आगे देखिए एक की पावर M into A की पावर N ओके तो इसमें आप कर सकते हैं A की पावर M plus N second A की पावर M divided by A की पावर N आप इसे कर सकते हैं A की पावर M minus N ओके यह properties होते हैं आपकी थर्ड आपको मिलता है A की पावर M into B की पावर N तो आप इसे कर सकते हैं A B की पावर M ओल की पावर N ठीक है A की पावर M की पावर N ऐसे आप लेख सकते हैं A की पावर M की पावर N मल्टिप्लाइ कर सकते हैं इनका ठेक है नहीं सेकेंड कोच रूट A plus root B का होल स्कॉयर तो यह बच्चों A plus B का होल स्कॉयर से होगा रूट A का स्कॉयर प्लस रूट B का स्कॉयर प्लस टू रूट A रूट B और यह से आप कर सकते हैं रूट A रूट B प्लस 2 रूट A B लेख सकते हैं ठेक है रूट A माइनस रूट B का होल स्कॉयर रूट A का स्कॉयर प्लस रूट B का स्कॉयर माइनस टू रूट A रूट B और यह आपका होता है ए ए स्कॉयर, सॉरी ए ब्लस B देखें यह जो एसकॉयर है ना इससे रूट कैंसल अउट हो जाएगा स्कॉयर से रूट कैंसल आफ हो जाए इसी तरस से ऊपर हो है ठीक है नहीं तो A प्लस B माइनस टू रूट A B है ठेक हो जो सेकंड थर्ड आता है आपका इसी में देखेंगे यह यहां पर ए प्लस रूट बी और सेकंड ब्रेकेट में रूट ए माइनस रूट बी तो यह आपका ए प्लस बी की ए स्पी इन्टू ए मैनस बी वाली फाउम है और यह आपका होगा रूट ए का स्कॉयर माइनस रूट बी का इस्कॉयर और यहां से यह हो जाता है ए माइनस बी ठीक है यानिकि स्कॉयर से रूट खट जाएगा ओके तो यह कुछ प्रोपर्टीज है यह आप नोट डाउं कर लो आपको एक रैशनलाइज कॉंसरेक्ट बताता हूं देखे बच्छों आपने देखा है वन अपन वन अपन यह वन अपन टू माइनस रूट थरी इसको करना है हमको रैशनलाइज उक्कर करना है तो रैशनलाइज क्या कोंसरेक्ट होता है तो करने के लिए जो भी ड होता ना इसके को कर देते हैं एक यह आपको मैंने एक फोर्मूला बताया यानि a minus b into a plus b वाला a plus b इससे एक स्कार यानि कि जो फर्स्ट तर्म है आप उसका स्कार माइनस जो आपके सेकंड तर्म है इसका स्कार और इस तरह से होगा two plus root three upon four minus three ओके बैच्चो और यह इस तरह से हो जाते है two plus root three if you are like my video so please do like share and subscribe my video thanks झाल